बरेली के विधायक की बेटी की शादी का मामला अभी पूरी तरह से शांत भी नहीं हुआ था कि agra में प्रेमी युगल ने निकाह करने के लिए अधिकारियों से सुरक्षा की मांग की है।
थाना शाहगंज की रहने वाली युवती प्रेमी से निकाह करना चाहती है, लेकिन परिवार वाले बाधक बने हुए हैं। आशिक के साथ घर से निकली युवती ने अधिकारियों को प्रार्थना पत्र देकर निकाह की अनुमति मांगी है। शाहगंज क्षेत्र की रहने वाली युवती के घर पर रिश्तेदार युवक का आना जाना था। इसी बीच दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे, जिसके बाद दोनों ने प्रेम विवाह करने का निर्णय किया। युवक युवती घर से निकल गुजरात पहुँच गए। उधर लड़की के लापता होने पर परिजनों ने मुकदमा लिखा दिया। जानकारी होने पर प्रेमी युगल गुजरात से वापस लौट आया। अब वह निकाह के लिए अधिकारियों का दरवाजा खटखटा रहे हैं।
हासिम से शादी करना चाहती हूँ, निकाह करना चाहती हूँ उससे।
तो कब से संबंध चले आ रहे हैं?
एक साल में हो गई।
क्या घर वाले तैयार नहीं है?
घर वाले तैयार नहीं है, लड़के के घर वाले तैयार हैं, लेकिन मेरे घर वाले तैयार नहीं हैं।
कौन है वो जो लड़का है?
हासिम है, वो अब्बासी है। हासिम
अच्छा क्या करता है वो?
वेल्डिंग का काम करते हैं, जो रेलिंग फेलिंग बनाते हैं स्टील की, उसका।
तो घर से कब चले गए थे तुम लोग?
सत्रह तारीख को।
कहाँ कहाँ हुआ है?
वहीं गुजरात गए थे बस।
ये लड़की मेरे पास आई थी, बताती है कि मैं हाशिम से प्यार करती हूँ, उसी से निकाह करना चाहती हूँ। घर वाले मुझे धमका रहे हैं, शादी नहीं करने दे रहे हैं और ये कहते हैं अगर तू तूने हाशिम से शादी की तो तुझे जान से मार देंगे। तो ये इधर उधर भागती रही, फिर वहाँ दीवानी मेरे पास आई तो मैंने कहा चलो तुम वहाँ S S S P city के यहाँ कानूनन एक विधिक राय देते हुए मैंने कहा कहीं अधिकारी, पुलिस अधिकारी के यहाँ पहुँच जाओ और वहाँ अपनी बात कहना, बस इतनी सी बात है।
पिछले महीने गुजरात गई युवती प्रेमी के साथ लौटकर आ गई है। प्रेमी युगल ने अधिवक्ताओं की शरण ली है। युवती अधिवक्ता नवीन वर्मा के साथ अधिकारियों के पास पहुँची और निकाह कराने के लिए प्रार्थना पत्र दिया। युवती का कहना है कि प्रेमी के घर वाले निकाह के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके परिजन नहीं। परिवार वाले तरह तरह की धमकियाँ दे रहे हैं, जिससे लड़की और उसका प्रेमी दहशत में है। डर की वजह से दोनों इधर उधर छिपकर रह रहे हैं। अधिवक्ता नवीन वर्मा का कहना है कि युवती अपने प्रेमी से निकाह कर ज़िंदगी भर साथ रहना चाहती है। अधिवक्ता ने बताया कि युवक युवती दोनों बालिग हैं, लेकिन लड़की के परिवार वाले शादी में बाधक बने हुए हैं। परिजनों के विरोध पर लड़की किसी भी तरह का कदम उठाने की धमकी दे रही है। अधिवक्ता का कहना है कि लड़की के बयान कराए जाएँगे, इसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। सी न्यूज़ के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।